इस वीडियो में हम लोग एक बहुत इंपोर्टेंट मशीन लर्निंग टॉपिक कवर करने जा रहे हैं टॉपिक का नाम है इंबालेंस डेटा अगर आपने थोड़ा भी टाइम स्पेंट किया होगा मशीन लर्निंग में तो शायद आपको पता ही होगा कि आपको क्यों इंबालेंस डेटा पढ़ना चाहिए और उसके बाद हमने 5 टेकनीक्स डिसकस की हैं इस वीडियो में जहां पर आप यह सीखोगे कि अगर आपके पास इंबालेंस डेटा है तो आप उसको कैसे effectively handle कर सकते हो So let's start the video So video की शुरुआत में ही सबसे पहले इस question को answer करते हैं कि imbalanced data होता क्या है in machine learning So एक example के थूँ समझते हैं माल लीजे आप एक classification problem solve कर रहे हो ठीक है classification problem क्या है कि आपके पास एक college का data है जहांपे आपके पास कुछ students है और उन students का आपके पास CGPA का data है IQ का data है और placement हुआ या नहीं हुआ इसका data है और अब आप इसके उपर एक model को train करना चाहते हो और आप चाहते हो कि इस model को जबी भी आप future में एक नए बच्चे का CGPA और IQ दो तो ये model सही से predict कर पाए कि उसका placement होगा या नहीं होगा अब थोड़ी देर के लिए माल लेते हैं कि ये जो data है ये किसी बहुत अच्छे college का है माल लो किसी IIT का है और IIT का है मतलब यहाँ पर जादातर बच्चों का placement हो जाता है कुछ एक बच्चे ऐसे हैं जिनका placement नहीं होता है सो माल लो अगर हमारे पास fourth year के बच्चों का data है और हमारे पास कुछ 500 students का data है तो there is a chance कि 4500 बच्चों का placement हो गया होगा और 50 बच्चों का placement नहीं होगा अब इस तरह के situation में ये जो data हमें मिला इसी को बोला जाता है imbalanced data क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो दो classes है आपका बहुत जादा majority में placement होने वाले बच्चे है और minority में नहीं होने वाले बच्चे है अब अगर आप इसको plot करो तो आपको कुछ इस तरह का graph दिखाई देगा जहाँ पे आपने x-axis पे cgpa को रखा है y-axis पे iq को रखा है and you can see कि यहाँ पे जो points है her point represents one student का data and you can see there are a lot of blue points जो ऐसे बच्चो को represent कर रहा है जिनका placement हो जाता है और red वाले points ऐसे बच्चो को represent कर रहे है जिनका placement नहीं होता है so you can see blue का density और number बहुत जादा है in comparison to red वाले बच्चो का तो इस तरह का scenario अगर कभी आपको दिखाई दे machine learning में तो इसी को बोला जाता है imbalanced data in machine learning ये जो मैंने आपको example दिया ये एक binary classification problem का example था but trust me ये same problem आपको multi class classification में भी हो सकती है ऐसा भी हो सकता है कि इसी college में एक और group of students है जिन्होंने placement में participate ही नहीं किया तो माल लोग वो बच्चे जादा नहीं है दस ही बच्चे है और वो यहाँ पर है तो अब ये multi class classification problem है but इसमें एक class blue वाली class बाकी दोनों classes को dominate कर रही है blue वाली class majority में है green वाली class, red वाली class minority में है and this is an example of imbalanced data तो I really hope आपको सबसे पहले ये समझ में आ गया कि imbalanced data होता क्या है machine learning में अगर आपको ये समझ में आ गया तो अब आपके दिमाग में curiosity आनी चाहिए कि तो क्या हुआ अगर मेरे पास imbalanced data है भी तो उसमें problem क्या है ये मैं आपको सबसे पहले समझाना चाहूँगा अब imbalanced data जो होता है उसके साथ दो problems आती है और ये दोनो problems बहुत बड़ी है let's talk about the first problem the first problem is bias let me explain इसका क्या मतलब है machine learning में everything is about data आप किसी machine learning model को data देते हो machine learning model उसमें patterns खोचता है learn करता है और फिर एक बार जब वो सीख जाता है तो predictions कर पाता है बट अगर आप उसको data ही ना दो तो फिर वो सीख ही नहीं सकता यही problem apply होती है imbalance data में imbalance data में आपके पास दो classes है एक है आपका majority class जिसके आपके पास खूप सारे instances है और एक है आपका minority class जो थोड़ा rare है आपके data में तो होगा क्या कि जब आप इन दोनों को भेजोगे किसी एक machine learning algorithm के पास तो machine learning algorithm को ज़्यादा data दिखाई देगा majority class का और since उसको ज़्यादा data दिखाई देगा majority class का तो वो ज़्यादा सीखेगा भी majority class के बारे में ज़्यादा focus भी करेगा majority वाले class के बारे में और since minority वाली class obviously minority में है मतलब इसका ज़्यादा data ही available नहीं है तो ये algorithm इस class के उपर ज़्यादा focus ही नहीं करेगा और इसको ज़्यादा value नहीं करेगा importance नहीं देगा और इससे क्या होगा कि आपका जो model train होगा वो biased होगा towards the majority class और उसके जो results होंगे वो majority वाले class के लिए तो अच्छे होंगे but आपका जो minority class के उपर results आएंगे वो बहुत ही खराब होंगे तो this is the biggest problem with imbalanced data second problem second problem is कि certain metrics are not reliable इसका भी मैं आपको मतलब समझाता हूँ so classification problem की अगर आप बात करो तो generally आप सबसे reliable metric किसको मानता हूँ या सबसे ज़्यादा आप विश्वास किस पे करते हो किसकी बात करते हो I guess आप बोलोगे accuracy classification problem है मतलब accuracy की बात होगी but guess what अगर आपके पास imbalance data है तो accuracy is not a reliable metric मैं आपको एक छोटे example से समझाने की कोशिश करता हूँ मान लो आपके पास same example लेते हैं in fact एक काम करते हैं 1000 के scale पे ले लेते हैं calculation आसान हो जाएगा 900 बच्चे ऐसे हैं जिनका placement हो चुका है और 100 बच्चे ऐसे हैं जिनका placement नहीं हुआ है आपके training data में अब अगर आप इस data के उपर एक dumb model train कर दो dumb model का मतलब जो बहुत intelligent नहीं है हमने इसमें बस एक line of code लिखा है कि किसी भी बच्चे का data तुझे मिले simply बोल दे कि उसका placement होगा जादा सोच मत अब अगर आप इस model को भी इस data पर train करोगे any guesses आपका accuracy कितना होगा आपका accuracy होगा 90% आपने इसको 1000 बच्चे दिखाए उसने without सोचे 1000 के 1000 में उसने क्या बोल दिया कि placement होगा कितनी बार गलत हुआ सिर्फ 100 बार और कितनी बार सही हुआ 900 बार accuracy कितना होगा 90% अब 90% accuracy कैसी है बहुत ही अच्छी है 90% accuracy के लिए तो हम लोग मरते है और हमें ऐसे ही just like that 90% accuracy अच्छीव होगई बट क्या वो फाइदे मंद है नहीं उनको predict करने में हमारा model जरा भी capable नहीं है बट हमारा accuracy 90% है तो this is the second biggest problem with imbalance data कि आपके certain metrics जैसे कि accuracy they are unreliable आप उन पे rely नहीं कर सकते यह दोनों points मैं आपको practically prove करके दिखाता हूँ so मैंने यह data set लिया यह exactly वही data है जो मैंने आपको थोड़ी दिर पहले दिखाया था so इस data में you can see imbalance है blue वाला class dominate कर रहा है red वाला class बहुत कम है अब मैंने क्या किया मैंने इस data के ऊपर एक logistic regression model को train किया ठीक है और logistic regression model को train करने के बाद मैंने 2-3 चीज़े की सबसे पहले accuracy calculate किया दूसरा मैंने decision boundary plot करके देखना चाहा सबसे पहले मैं आपको decision boundary दिखाता हूँ यह देखो guys this is the decision boundary since हम logistic regression यूज़ कर रहे है तो decision boundary एक line होगा you can see this line यह line कहां से गुजर रहा है यह line बहुत ही नीचे से गुजर रहा है और अगर आप ध्यान दो कि majority class है उसके उपर कोई गलती ना करे भले ही purple वाली जो class है उसमें गलती हो जाए फर्क नहीं पढ़ता है बट उसका बहुत high focus है कि yellow वाली class के उपर गलती नहीं होनी चाहिए और यह bias का example है आप देख रहे हो किस तरीके से आपका model आपके majority class को सही से predict करने की कोशिश कर रहा है whereas minority वाले class से उसको जादा फर्क नहीं पढ़ रहा है और यही होता है जब आप imbalance data के साथ काम करते हो एक bias develop हो जाता है आपके model में towards the majority class दूसरी problem भी मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पर देखो मैंने classification report print किया है can you see the accuracy of this model the accuracy is 96% come on 96% is so good right आप कभी कोई machine learning model build करो और आप 96% accuracy achieve करो आप खुश हो जाओगे right but आप अगर ध्यान दो और आप इस जगह पर focus करो और specifically इस number पर focus करो तो आपको जटका लगेगा कि आपका जो minority class है उस पे जो recall score है that is just 29% इसका मतलब पता है क्या है इसका मतलब यह हुआ कि आपके model को आपके इस logistic regression model को जब 100 instances दिखाए गए minority class के वो उसमें से सिर्फ 29 को सही से classify कर पाया 71 पे उसने गलती की but guess what since minority class minority में है तो फर्क नहीं पढ़ता है accuracy is very high but imagine अगर आपने यह model बनाया ही होता minority class को सही से predict करने के लिए तो फिर यह model तो बहुत ही खराब model है I hope आप एरी बात समझ पा रहे हो तो यही दो सबसे बड़ी problems होती है imbalance data में मैं फिर से एक बार summarize कर देता हूँ the first problem is कि एक bias होता है towards the majority class minority class को ignore किया जाता है जिसकी वज़े से आपके results अच्छे नहीं आएंगे minority वाले class पे on the second problem is कि आपका accuracy जैसा metric आपको बहुत अलग और बहुत अच्छा picture दिखाएगा but reality जो है वो उससे बहुत खराब होती है और वो आपको तब समझ में आता है जब आप दूसरे matrix को जा करके देखते हो जैसे कि precision हुआ, recall हुआ ROC, AUC score हुआ इनके पास जब आप देखे जाके समझने की कोशिश करोगे तो आपको पता चलेगा कि चीज़े बहुत खराब चल रहे हैं अब आपको ये तो समझ में आ गया कि imbalance data होता क्या है और imbalance data के होने पर problems क्या होती है and obviously logical step यह होगा कि next हम लोग ये पढ़ें कि imbalance data को handle कैसे करना है बड़ उसके पहले मुझे लगता है आपके दिमाग में एक curiosity और आ सकती है और मैं पहले उसको answer करना चाहूँगा और वो curiosity यह है कि आपके दिमाग में ये question उठ सकता है कि मैं क्यों imbalance data पर ध्यान लगाँ मुझे क्यों पढ़ना चाहिए imbalance data के बारे में तो let me answer this question first मुझे आपको थोड़ा motivate करना है ताकि आप और अच्छे से इस पूरे वीडियो को देखो so मैं आपको दो reasons दूँगा कि आपको क्यों imbalance data पढ़ना चाहिए अगर आप एक data science aspirant हो so reason number one is that imbalance data is omnipresent imbalance data हर जगे मिलेगा आपको आज की rate में industries की अगर आप बात करो companies की बात करो तो classical machine learning कहां अपलाई होती है मैं आपको बताता हूं कुछ domains जहां पे आज की rate में machine learning भर-भर के apply की जाती है the first domain is finance financial companies को machine learning की जितनी ज़रूरत है शायद उतना और किसी को नहीं होगा उनका हर decision making machine learning पे depend करता है second is healthcare healthcare में भी machine learning बहुत use होता है manufacturing consumer internet companies like Netflix Amazon Prime, Facebook, etc environmental sciences यहाँ पे भी machine learning बहुत use होता है अगर मैं आपको example दूँ की what are some applications under each domain तो finance की अगर आप बात करो तो finance में fraud detection एक ऐसा application है जिस पे सालों से machine learning apply की जा रही है कि भाई खूब सारे credit card transactions होते हैं आपको उन में से उन transactions को खोजना है जो fraudulent हैं या फिर credit risk assessment जो banks करते हैं loan देने के पहले कि is there a chance की ये loan हमारा जो हमने दिया है वो डूब जाएगा ये एक बहुत important application है healthcare में rare disease prediction एक rare disease है और वो सिर्फ एक परसेंट लोगों को होता है तो हमें predict करना है data को देख करके कि कि किसको वो disease हो सकता है manufacturing में होता है कि किसी machine के खराब होने के पहले ही figure out कर लेना कि वो machine खराब हो सकती है consumer internet companies के लिए churn prediction एक बहुत important problem statement है Netflix को ले लो या फिर Amazon Prime को ले लो उनके लिए ये data बहुत important है कि कितने लोग अगले महीने उनका platform छोड़ देंगे ताकि वो ये पता करके उनको कुछ discounts वगरा offer करके पटा करके रख लें environmental sciences में कब earthquake आ सकता है कब volcano आ सकता है ये सब predict करना बहुत important एक application है और इन सारी जगों पे अगर आप notice करोगे तो first of all all of these are ML problems जहां पे आप machine learning लगा सकते हो and the second thing that you have to notice is all of these are nothing but imbalanced data problem खुद देखो fraud detection में normal transactions जादा होंगे fraudulent transactions बहुत कम होंगे credit risk assessment में आप loan बाटते हो बहुत लोग loan चुका देंगे बहुत कमी लोग ऐसे होंगे जो विजय माल ले आउँगे और आपका loan चुकाए बिना भाग जाएंगे rare disease prediction में ज़ादातर लोगों को disease नहीं होगा कुछ लोगों को disease होगा manufacturing में ज़ादातर machine सही से काम करेंगी कुछ एक machine खराब हो सकती है churn prediction में ज़ादातर customers अगले महिने का subscription भी लेंगे कुछ एक customers छोड़के आपका platform जा सकते है earthquake डेली नहीं आता है कुछ एक दिनों पर earthquake आ सकता है all of these are very important machine learning problems and the common thing between them is that all of these are imbalanced data problems और उसमें भी अगर आप ध्यान दो तो ये ऐसे imbalanced data problems है जहाँ पर minority class को predict करना ज़ादा important है fraud detection में उस बंदे को खोज निकालना ज़ादा important है जो fraudulent activity करेगा credit risk assessment में उस बंदे को खोजना ज़ादा ज़रूरी है जो loan default करेगा rare disease में उस बंदे को industry में आज की rate में अगर 100 लोग काम कर रहे हैं तो there is a chance कि 90 लोग उसमें से imbalance data problem पे काम कर रहे होंगे तो उस sense में it is very important if you are a data science aspirant कल आप industry में जाके काम करोगे किसी company के लिए तो there is a huge chance कि आप imbalance data problem पे भी काम कर सकते हो and उसी से reason number 2 निकल के आता है reason number 2 है कि interview point of view से ये topic बहुत important है आप हमेशा मुझसे पूछते रहते हो ना कि बताओ कौन से topics हमें पढ़ने चाहिए interview point of view से this is one such topic जिस पर मैंने देखा है कि बहुत सारे interviewers question पूछते हैं because उनको लगता है कि भाई देखो algorithms वगरा तो people ask a lot of questions around this topic तो ये दो reasons हैं जिसकी वज़े से मुझे लगता है that if you are someone जो अभी machine learning सीख रहे तो आपको इस topic को थोड़ा सा high priority देना चाहिए so guys काफी कुछ समझ लिया हमने imbalance data के बारे में imbalance data क्या होता है imbalance data होने से क्या problem हो सकती और सबसे important चीज़ हमें imbalance data क्यों पढ़ना चाहिए अब हमें ये पढ़ना पढ़ेगा कि imbalance data की जो problem है उसको solve कैसे किया जाता है और मैं आपको 5 सबसे important techniques पढ़ाऊंगा जो आपको हर जगा देखने को मिलती है ठीक है तो let's start with the first technique the first technique is under sampling ठीक है तो under sampling का funda क्या है ये समझाना बहुत आसान है actually so class imbalance अगर आपके data में है या imbalanced data आपके पास है तो problem क्या होता है कि आपका majority class और आपका minority class में बहुत ज़ादा का difference होता है right तो इस problem को solve करने का simple सा तरीका ये है कि आप अपने imbalanced data को balance बना दो balanced का मतलब somehow आपका majority और minority डोनों में बराबर number of data points होने चाहिए तो ये achieve करने का एक तरीका होता है under sampling under sampling में आप क्या करते हो कि आप अपनी majority वाली class को उठाते हो और उसके उपर sampling perform करते हो और sampling करके आप exactly उतने ही data points निकालते हो जितने data points minority वाली class में है और इससे आपको जो नया class data set मिलता है उसी को आप use करते हो अपने model को train करने के लिए यहाँ पर इस चीज का एक diagrammatic representation है orange वाला हमारा minority class है blue वाला हमारा majority class है and you can clearly see कि majority वाली class में minority के comparison में बहुत सादा number of data points है हमें achieve करना है balance तो हम क्या करेंगे हम अपने majority वाले class को उठाएंगे और उसके उपर sampling perform करेंगे random sampling हम randomly data points इस ते निकालते रहेंगे कब तक निकालते रहेंगे जब तक हमारे पास exactly उतने data points ना हो जाएं जितने data points हमारे minority class में already थे तो अगर यहाँ पर 100 थे और अगर यहाँ पर 900 है तो हम इन 900 में randomly 100 data points निकाल रहे हैं और यहाँ पर already 100 है तो यह जो नया data set हमें मिला इसमें rather than having 1000 rows हमारे पास यहाँ पर 2000 rows या फिर data points होंगे और इस simple technique से हमने achieve कर लिया balance and we expect कि ऐसा करने से हमारा result इंप्रूफ कर जाएगा अब अगर इस चीज को आप action में देखना चाहते हो तो मैंने python में code लिखा है let me show it to you तो हम इसी data set के साथ काम करने वाले इस data set में imbalance है blue वाली class बहुत majority में है red वाली class minority में है हम apply कर रहे हैं इसके उपर random under sampling ठीक है यह सारा code वैसे आप खुद से भी लिख सकते हो बहुत आसानी से बट हमें क्यों करने की ज़रूरत है जब हमारे पस already एक built-in class है जो हमें एक बहुत famous library से मिलती है library का नाम है imbalanced learn ठीक है बहुत ही प्यारी सी library है आपको जितनी भी techniques apply करनी है imbalance data की उपर वो सारी इन लोगों ने implement कर रखी है तो आप इसको आराम से use कर सकते हो हमने सिर्फ random under sampler class को import किया data को split कर दिया दो parts में और फिर random under sampling हमने apply कर दी by writing this code ठीक है fit resample बोलके यहाँ पर एक method होता है यहाँ पर हमने अपना x train और y train भेजा उससे हमें अपना x resampled y resampled मिल गया and you can see this is the result यह हमारा original data है और यह देखो हमा transformed data यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कि first of all number of data points reduce हो गए है second जो number of blue points है और जो number of red points है वो आपको बराबरी में दिख रहे होंगे यह चीज मैं दूसरे तरीके से भी proof कर सकता हूँ अगर आप x train का shape देखो तो उसमें 320 data points थे अगर आप resampled वाले data का shape देखो तो there are just 42 data points similarly अगर मैं आपको एक और interesting चीज दिखाऊ कि original data में जो आपकी classes थे उनके बीच का distribution यह था कि positive class 299 था और negative class 21 था you can see बहुत ज़ादा imbalance है बट जैसे ही मैंने resampling किया या फिर under sampling लगाया मेरे 0 वाले भी 21 है और मेरे 1 वाले भी 21 है तो you can see इस तरीके से हमने क्या किया imbalance को हटाया, balance को achieve किया इसके बाद मैं रुका नहीं मैंने इस resampled data के उपर एक logistic regression model को train किया just to see कि क्या performance में improvement आया की नहीं and पूरी चीज़ apply करने के बाद these are the results so this is my F1 score this is my recall value अगर आपको याद होगा थोड़े देर पहले जब मैंने आपको recall दिखाया था the recall was not very good but under sampling apply करने के बाद recall has improved वो अलग बात है कि precision खराब हो गया because maybe शायद उतना अच्छा भी result नहीं आ रहा है ROC, AUC वाला जो score है वो ठीक है main चीज़ आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी you can see पहले जो मेरा decision boundary था वो completely ignore करके चल रहा था minority वाली class को और पूरा उसका ध्यान था सिर्फ और सिर्फ yellow वाले points को सही से classify करने के उपर क्योंकि वो majority वाले data points थे बट जैसे हमने majority वाले data points को घटाया अब आप एक तरीके से notice करोगे कि भले ही यह best decision boundary नहीं है बट आपको यह चीज़ दिखाई देगा कि वो दोनों को बराबर importance दे रही है वो blue points को भी importance दे रही है और yellow point को भी importance दे रही है in that sense हमने balance अचीव किया results उतने अच्छे हिसले नहीं आ रहे because inherently data linear नहीं है maybe कोई और algorithm अगर आप लगाते हैं यहाँ पर like imbalanced, I'm sorry ensemble learning का कोई algorithm लगाते let's say random forest or some boosting algorithm तो वो non-linear boundaries create होती हो और शायद आपको better results मिलते but logistic regression तो सिर्फ एक line draw करेगा that is why results उतने अच्छे नहीं है but आपको main idea समझना है main idea यह था कि हमारा data imbalance था जिसकी वज़े से ज़ादा focus हो जा रहा था majority वाली class के ओपर but जैसे हमने यह technique लगाया क्या फायदा हुआ कि अब जो हमारा algorithm है वो दोनों को respect कर रहा है वो minority को भी respect कर रहा है majority को भी respect कर रहा है because उन दोनों का जो number है वो अब same हो चुक है ठीक है अगर मैं आपको बताओं इसके कुछ advantages and disadvantages इस technique के तो सबसे पहला जो advantage है वो है reduction in bias यह हमने अपनी आखों से देख लिया कि majority class को अब थोड़ा सा ignore करके, ignore नहीं करके दोनों को बराबर value कर रहा है यह हमने notice किया second फायदा यह है कि अगर आपके पास बहुत बढ़ा data set होता हमारे पास तो छोटा सा data set था और एक लाख minority वाले points बचते तो आपके पास जो data है वो छोटा हो जाएगा और छोटा होने से आपका जो training है वो fast हो जाएगा तो that is one of the benefits disadvantage भी है disadvantage तो सामने सामने आपको लगी रहा होगा कि we are losing a lot of data हमारे पास पहले जाहाँ 320 के around rows थे कितने बचे 42 बचे तो obviously इतना data जो हम ignore कर दे रहे हैं छोड़ दे रहे हैं हो सकता है उसमें कुछ important information छुपा हो जो help करता हमारे algorithm को तो वो हम miss कर जा रहे हैं that is one of the problems ठीक है and also since हम ये 10 lakh से 1 lakh पे जाने के लिए sampling कर रहे हैं तो sampling में भी एक bias आ सकता है हो सकता है आपने जो sampling की तो आपने एक type के points को रख लिया दूसरे type के points को ignore कर दिया तो उस sense में भी bias develop हो सकता है तो you have to be very careful वैसे तो random sampling करोगे तो उस थरीके से उतना bias नहीं आता है but you have to be careful because sampling करने से bias develop हो सकता है तो these are like some advantages and disadvantages of this technique but this is a very very useful technique जो लोग काफी इस्तमाल करते हैं while doing their projects let's move on to the second technique जिसको आप use करते हो imbalance data को handle करने के लिए the technique is called oversampling again एक बहुत simple concept हमारे पास imbalance data है हमारे पास majority में है 900 data points minority में है सिर्फ 100 data points और data में एक imbalance है और हमें इस imbalance को हटाना है balance achieve करना है तो एक तरीका तो ये है कि आप अपने majority class को घटा दो जैसा आपने थोड़े दिर पहले देखा दूसरा तरीका ये है कि आप अपने minority class को बढ़ा दो अभी ये 100 है किसी तरीके से इसको अगर आप 900 कर लो तो फिर आपका data फिर से balanced हो जाएगा बट सवाल ये है कि ये additional 800 data points आएंगे कहां से the idea is very simple duplication आप क्या करोगे आप randomly in 100 data points को लोगे और duplicate करते जाओगे कब तक जब तक कि आपका ये दोनों number बरावर नहीं हो जाता and this is the main idea behind oversampling या फिर बोला जाए random oversampling you can see इस visualization में ये समझाया हो है ये हमारी majority class है ये हमारी minority class है and what we are doing is we are upsampling our minority class with the help of random oversampling कब तक जब तक दोनो बरावर नहीं हो जाते very simple concept duplication of data to achieve balance ठीक है इसके लिए भी मैंने एक python code लिखा है let me show it to you so हमारे imb learn library में इसके लिए भी एक class दिया हुआ है random oversamplers frame flow है जो उपर था train test split मारा है और x train y train के उपर fit sample को call करके x resampled y resampled create किया है and this is the result ये हमारा data जैसा पहले था और ये data इस technique को लगाने के बाद एक doubt आपके दिमाग में आएगा कि ये दोनों graphs exactly same दिखाई दे रहें which means पहले भी red का number कम दिखाई दे रहा था और इस technique को लगाने के बाद भी red का number कम दिखाई दे रहा है तो फिर फाइदा क्या हुआ random oversampling लगाने का I guess आप लोगों ने इसको figure out कर लिया होगा सो हुआ क्या है कि ये second diagram में number of data points जादा है number of red data points जादा है the only problem is कि वो overlap कर गया है because of duplication सो ये जो आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पर there is a good chance कि ये एक single data point नहीं है वो सकता है 8-10 data points हो it's just कि वो एक दूसरे के उपर stack up कर चुके हैं जिसकी वैसे हमें distinction समझ नहीं आ रहा so technique apply हुई है visualization में आपको समझ नहीं आएगा better तरीका ये होता कि मैं opacity यूज करता graph का मैं यहाँ पर थोड़ा transparent type के data points बनाता और यहाँ पर उससे अपने आप opacity बढ़ जाती है अगर खूब सारे points आते but it's okay आप कर सकते हो उसके बाद just to cross check x train में 320 data points थे x resampled में number of data points बढ़के 598 हो गए अगर आप class imbalance की बात करो तो पहले 291, 299 is to 21 था after applying this technique 299 is to 299 है फिर से मैं रुका नहीं मैंने आगे बढ़ा और logistic regression apply किया transformed data के उपर and these are the results so you can see recall improve कर गया है precision यहाँ पर भी थोड़ा hit ले रहा है ROC, AUC curve भी ठीक है और main चीज़ है यह decision boundary you can see it's respecting the minority class as well which shows कि हमारा यह technique at some level काम कर रहा है अगर हम वापस जाएं और discuss करें इस technique के कुछ advantages and disadvantages तो advantage में फिर से advantage same है कि bias का reduction हो रहा है which means अब जादा focus minority class पे भी आ रहा है दोनों पे बराबर focus आ रहा है which is a good thing अगर आप disadvantage की बात करो तो पहला disadvantage है कि जो size होता है data set का वो बढ़ जाता है almost double हो जाता है because आप up sample कर रहे हो तो अगर आप बहुत बड़े data के साथ deal कर रहे हो already 1GB का data था वो 2GB का हो जाएगा that's a problem right and second is a bigger problem कि आप क्या कर रहे हो आप duplication की help से नया data create कर रहे हो अब duplication is not good एक ही point अगर बार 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 create होता जाएगा तो आप अगर कोई machine learning algorithm लगाओगे तो उसको ये data point बहुत important लगने लगेगा और इस data point की वज़े से overfitting हो सकता है especially in certain algorithms like decision tree decision tree के साथ अगर आप random oversampling करते हो आपको कई बार overfitting देखने को मिलता है और आपका result अच्छा नहीं रहता है तो ये दो disadvantages हैं इस technique के जो third technique हम लोग पढ़ने जा रहे हैं उसका नाम है SMOT और मेरे हिसाब से ये सबसे popular technique है data science community में अगर आपको कभी भी imbalanced data के बारे में सुनने को मिलेगा तो साथ में आपको SMOT के बारे में भी पढ़ने को मिलेगा SMOT का full form होता है synthetic minority oversampling technique ठीक है synthetic minority oversampling technique तो essentially SMOT एक oversampling technique है oversampling मतलब जहाँ पे आप balance achieve करने के लिए minority class को upsample करते हो मतलब उसका number बढ़ाते हो तो यहाँ पर भी आप same काम करते हो बस एक बहुत बढ़ा difference है हमने थोड़ी दिर पहले जो पढ़ा था random oversampling वहाँ पे आप minority class को upsample करने के लिए duplication का help लेते हो आपने इसको भी duplicate कर दिया 4 बार इसको भी कर दिया 10 बार इसको भी कर लिया 15 बार इसको भी कर लिया 3 बार इसको भी कर लिया 6 बार और ऐसा करने से आपके पास exactly उतने ही data points आगे जितने आपके majority class में यह हमने थोड़ी दिर पहले देखा smote बोलता है कि duplication of data से problem है overfitting हो सकता है what if हम duplicate करने के बदले नए data points generate करे और नए data points generate करने से यह फायदा होगा कि आपका balance achieve हो जाएगा first of all और second overfitting का भी problem नहीं होगा so this is the main idea behind smote अब the point is कि हम नए data points generate कैसे करे so यहाँ पर smote एक smart technique यूज करता है जिसको हम interpolation बोलते है interpolation बहुत ही simple technique है but interpolation की help से आप क्या करते हो आप अपने दो existing minority data points के बीच में कहीं पर नया data point generate करते हो you can see right तो मैं काम करता हूँ मैं आपको step by step algorithm समझाता हूँ कि यह algorithm या यह technique काम कैसे करता है ठीक है बहुत ही simple है तो step one में आप क्या करते हो कि आप अपने minority class को उठाते हो जो हमारे case में blue samples है और उनके उपर एक KNN train करते हो five neighbor KNN ठीक है which means हम क्या कर रहे हैं कि हम अपने हर minority data point के five nearest neighbors खोज रहे हैं ठीक है तो जैसे यह step हो जाएगा मुझे यह पता चल जाएगा कि मेरे हर minority data point के five सबसे closest neighbors कौन से हैं अगर यह आपको पता चल गया तो इसके बाद अब main काम शुरू होता है जहाँ पर आप synthetic data generation करते हो ठीक है तो इसका process क्या है बहुत simple है आप सबसे पहले क्या करते हो out of all your minority class examples आप किसी एक को randomly choose करते हो let's say आपने इसको randomly choose किया ठीक है आपने इसको randomly choose किया उसके बाद आप क्या करोगे आप जिस point को आपने select किया है उसके पाँच neighbors होंगे इस point के पाँच neighbors होंगे तो आप उन पाँच neighbors में से किसी एक neighbor को randomly select करोगे तो हो सकता है आपने इसको randomly select कर लिया ठीक है अब आपको क्या करना है अपने original data point और उसके neighbor के बीच में कहीं पर एक नया synthetic data point generate करना है और वो generate करने का formula यह होता है original sample minus a factor multiplied by original minus या sample minus neighbor इस इस दा formula यह formula मैं आपको example के थूँ समझाता हूँ माल लो आपका original जो sample है वो 11 है और जो आपका neighbor है वो 22 है और हमें इसके बीच में एक नया data point generate करना है तो सबसे पहले आपको एक factor चूज करना पड़ता है factor आप randomly चूज करते हो between 0 से 1 थोड़ देर के लिए माल लेते हैं कि हमने चूज किया 0.5 ठीक है अब क्या होगा आपका यहाँ पे है 1,1 minus 0.5 times 1,1 minus 2,2 यहाँ पे आगया 1,1 minus 0.5 times अंदर आ जाएगा minus 1, minus 1 1,1 minus minus 0.5 minus 0.5 और जब आप इसको finally जोड़ोगे तो यह आ जाएगा यह minus और यह minus plus हो जाएगा तो यह हो जाएगा 1.5 1.5 तो यह जो नया data point generate होगा वो exactly middle में generate होगा 1.5 1.5 पे ठीक है और ऐसा आप कब तक करते चले जाते हो जब तक आपका balance अचीव नहीं हो जाता इसका मतलब आप क्या करोगे अब एक दुबारा से step repeat करोगे आप फिर से एक random sample को choose करोगे ठीक है फिर उसके एक random neighbor को choose करोगे और उन दोरों के बीच में फिर से यह formula लगा के interpolate करके एक नया synthetic sample generate करोगे और ऐसा आप करते चले जाते हो जब तक आपका majority class और minority class बराबर नहीं हो जाता I really hope आपको यह algorithm समझ में आ गया very simple but very very useful अब फिर से मैं आपको code के थ्रू दिखाता हूँ so again हम IMB learn का help लेंगे उसमें smote बोल के class है हमने फिर से train test split किया और smote.fit sample से हमने x train y train भेज के x resampled smote और y resampled smote generate किया and you can see this is the result यह हमारा original data है और यह है हमारा resampled data you can see linear interpolation की वज़े से आपके red के जो data points है वो काफी बढ़ गए है ठीक है और यही चीज़ यहाँ पर प्रूव हो रही है 598 data points और 299 और 299 का हमने balance achieve किया और जब मैंने इसको apply किया हमारे data के उपर logistic regression लगा कि recall improve किया precision में problem चली रही है ROC AUC score ठीक ही है again जो चीज हमें guide कर रही है वो है decision boundary decision boundary again shows कि logistic regression थोड़ा तो value कर रहा है minority वाली class को तो this is how you apply smote on a data set अब अगर बात करें इसका फाइदा और नुकसान का तो benefit सबसे बड़ा तो यही है कि bias आप reduce कर पा रहे हो second duplication of data नहीं है तो overfitting का problem नहीं है but this technique has a lot of disadvantages as well यह भी आपको पता होना चाहिए बहुत popular technique है but इसमें बहुत ऐसा debate चलता रहता है लोगों के बीच में कि इसको लगाना चाहिए नहीं लगाना चाहिए debate इसलिए चलता है because इस technique में disadvantages भी कहीं है सबसे पहला disadvantage यह है कि यह technique categorical data को handle नहीं कर पाती obvious बात है माल लो आपके पास इस तरह का data हो जहांपे x axis पे आपके पास categorical data है 0, 1, 2 ज। इस तरीके का कुछ दिखाई देगा अब इसमें माल लो आपका ये data point ये data point ये data point ये data point और ये data point ये आपकी minority class है अब माल लो आपको क्या करना है आपको randomly किसी एक data point को आपने select किया माल लो आपने इसको select किया और इसके एक neighbor को select किया माल लो यह है वो neighbor और अब आपको क्या करना है linear interpolation लगा के इन दोनों के बीच में एक synthetic data point generate करना है थोड़े दर के लिए माल लेते हैं कि आपका data point यहाँ पे generate हुआ अब यहाँ पे generate हुआ तो problem यह है कि इसका y axis value क्या होगा maybe 0.7 but guess what 0.7 तो होई नहीं सकता हमारा because it is a categorical data उसकी value या तो 0 होगी या तो 1 होगी या तो 2 होगी 0.7 तो होई नहीं सकती so that's the main problem categorical data पे आप इसको नहीं लगा सकते second is the computational complexity आप सबसे पहले इस data पे KNN लगा रहे हो KNN के बारे में आपको पता होना चाहिए अगर आपका data बहुत बड़ा है और बहुत जादा dimension का है तो फिर KNN लगाना हमेशा problematic होता है because it's a slow algorithm आप हर point का हर point के साथ distance निकालते हो sort करते हो you do a lot of things high dimensional data में problem होगी अगला यह है यह बहुत interesting point है कि इस algorithm का performance इस बात पर depend करता है कि आप हर minority point के कितने neighbors लेके चल रहे हो अगर आप बहुत कम neighbors लेके चलो मालो आप k equal to one लेके चलो तो problem क्या होगा कि हर data point का सिर्फ एक ही neighbor पकड़के आप data points generate करते जाओगे तो इस line पे खूप सारे points generate हो जाएंगे variety नहीं आएगी whereas अगर आप बहुत जादा number of data points को consider कर लो as neighbors तो क्या होगा कि खूप जादा variety आ जाएगी मतलब आपके पूरे feature space में हर जगह पर आपको point देखने लगेंगे जो कि again अच्छी बात नहीं है तो you have to be in the middle somewhere और वो middle find out करना थोड़ा मुश्किल होता है generally लोग k equal to 5 लेके चलते है but again it depends on the data अगला point भी बहुत interesting है it is sensitive to outliers what if मेरे पास इस तरीके से मेरी minority class है और एक data point यहाँ पर है यह भी minority class का है तो randomly कभी यह भी select होगा यह select होगा तो इसका कोई तो कोई nearest neighbor होगा मालो यह उसका nearest neighbor है अब आपने क्या किया linear interpolation लगाया तो आपका एक data point यहाँ generate हुआ फिर यह second nearest neighbor है तो एक data point यहाँ पर generate हुआ can you see एक single outlier noisy data point की वज़े से और बहुत सारे outlier noisy data points आपके data में आ रहे है तो obviously आपके data का distribution खराब हो रहा है और performance अच्छा नहीं रहेगा कर भी दिये like this तो क्या guarantee है कि यह जो data points generate हुए है यह सच में आपके data के distribution को represent कर रहे है what if यह reality है ही नहीं आपने अपनी मर्जी से generate कर दिया बट reality में data ऐसा था ही नहीं population data की बात कर रहा हूं true distribution की बात कर रहा हूं जो कोई figure out नहीं कर सकता है बस results में आपको दिखाई देगा तो यह synthetic data generation में यह बहुत बड़ा problem है कि आपने जो data generate किया there is no guarantee कि वो आपके data का जो original distribution उसको follow करेगा तो these are the five major drawbacks of applying smote but again it's very popular लोग लगाते हैं और लोग इसके बारे में बहुत सारी बुराई भी करते हैं but it's an interesting technique और इसके बहुत सारे variants भी हैं मैं आप वोग वीडियो के end में दिखाऊंगा जो fourth technique हम लोग देखने जा रहे हैं वो भी बहुत interesting है और वो है ensemble methods ensemble methods आपने पढ़े होंगे bagging, boosting, random forest यह सारी चीज़ें तो हम क्या कर सकते हैं ensemble methods को थोड़ा सा tweak कर सकते हैं उनके behavior को थोड़ा सा बदल सकते हैं in order to handle imbalanced data so उसी का एक example मैं आपको दे रहा हूँ एक algorithm होता है balanced random forest random forest तो शायद आपको पता ही होगा यह उसी का एक थोड़ा सा slightly different version है जो imbalanced data के साथ बहुत अच्छा काम करता है मैं आपको बहुत जल्दी simple तरीके से बताता हूँ कि balanced random forest कैसे काम करता है और कैसे वो imbalanced data को handle करता है so मान लो आपके पास यह imbalanced data है जहांपे आपके पास जो majority class है उसमें 900 data points है और जो आपका minority class है उसमें 300 data points है ठीक है तो you can see there is imbalance अब आप क्या करते हो random forest में आप multiple decision trees train करते हो आप sampling करते हो data का और हर sample के उपर एक separate decision tree को train करते हो उसके बाद आप aggregation करते हो simple right तो यहां पर आप क्या करोगे कि आप जब नया sample बनाओगे तो आप यहां पर make sure करोगे कि जो sample बनके आ रहा है वो आपका एक balanced sample हो data भले ही imbalanced है बट sampling करोगे जब आप तो आप balance अचीव करने की कोशिश करोगे तो आपने क्या किया आपके पस 1200 data points का पूरा data set था आपने उससे जो पहला sample बनाया वो 600 data points का बनाया उस 600 data points में 300 आपके minority वाले होंगे और 300 आपके majority वाले होंगे जो की sampling से रचीव होगा random sampling से और इसके उपर आप एक decision tree model को train कर दोगे फिर आप second sample same तरीके से बनाऊगे आपके 300 minority वाले points और फिर आपने sampling करके निकाला 300 majority वाले data points इस पर हमने second decision tree को train किया and similarly हमने third sample बनाया which is again balanced third decision tree को train किया और उसके बाद prediction करने के time आप इन तीनों model से same question पूछोगे और let's say पहले वाले ने बोला 1 दूसरे वाले ने बोला 0 दूसरे वाले ने बोला 1 तो output आएगा 1 because of majority count तो roughly the idea is same the only difference that there is वो है कि आप जब sampling करके नया data set बना रहे हो तो वहाँ पे आप balance अचीव कर रहे हो ठीक है इसी का और better अगर आपको representation देखना है तो this is the representation this is your original data which has got a lot of points in your majority class and a very few points in your minority class इससे आप क्या कर रहे हो subsets बना रहे हो this is subset 1 right this is subset 1 we can see यहाँ पे हमने sampling perform कर दी majority class पे और यह रहा हमारा minority class as it is फिर हमने फिर से एक बार sampling perform की majority पे और minority वाला as it is this is the third subset और फिर इन तीनों के उपर हमने एक-एक decision tree को train किया और आगे का process बिल्कूल वैसा ही है जैसा आपका होता है normal tandem forest में ठीक है तो यह रहा है इसका code यहाँ पर आपको resample करने की ज़रूरत नहीं है आपको बस अपना data split करना है x-train x-test split किया और फिर normal जैसे आप कोई machine learning algorithm लगाते हो उस तरीके से आप model को train कर सकते हो और आगे फिर आप उसको देख सकते हो कि उसका result कैसा आ रहा है so you can see recall has improved precision is not that great ROCIEC थोड़ा सा घटा है बाकियों के comparison में बट हमने कुछ fine tune नहीं किया है करने से शायद improve कर जाता this is the decision boundary you can see it is respecting the presence of purple data points which is your minority data points और yellow को भी balance देने की कोशिश कर रहा है तो उस sense में कुछ तो फाइदा दिखाई दे रहा है तो ये एक अच्छी टेकनीक है इसमें और भी कुछ-कुछ techniques use होती है boosting में भी आप ये same काम कर सकते हो बट फिलाल let's focus on bagging या फिर random forest जो last technique हम लोग देखेंगे उसका नाम है cost sensitive learning cost sensitive learning क्या होता है कि आप machine learning algorithm के learning process में ही कुछ ऐसे changes कर देते हो जिससे की क्या होता है आपका machine learning algorithm imbalance data को थोड़ा better तरीके से handle कर पाता है that's the whole idea आप learning process में changes कर रहे हो ठीक है ये achieve करने के दो तरीके है मैं आपको दोनों का इक idea देखेंगा पहला जो technique है वो है class weights class weights का funda बहुत simple है कि आप machine learning model को train करने के time पे आपने दोनों classes को one वाली class को और zero वाली class को एक एक weight assign करते हो right one example मालो आपका one वाला class majority में है और उसमें 900 data points है और आपका zero वाला class minority में है और उसमें सिर्फ 100 data points है तो आप क्या करोगे आप खुझ से weights इस तरीके से assign करोगे कि आपका minority वाले class का जो weight होगा वो जादा होगा लेटसे आपने इसको दे दिया 10 का weightage और आपने इसको दिया सिर्फ 1 का weightage तो आप इससे क्या कर रहे हो कि आप अपने machine learning algorithm को ये information provide कर रहे हो कि देखो यार थोड़ा जादा focus करना इस वाली class के उपर zero वाली class के उपर because ये minority में which means कि कभी भी अगर तुम error आएगा तुमारा zero वाली class के उपर तो तुम इसको जादा seriously लेना और अपने learning process को इस तरीके से tweak करना कि जभी भी zero pairer आएगा तो तुम जादा penalize करना अपने learning process को ताकि अगली बार से आप जादा ध्यान दो और आप zero वाली गलतियां ना करो ठीक है? तो अगर आप optimization based algorithm की बात करो तो internally अगर gradient, descent जैसा algorithm apply हो रहा है का जो update होता है rate update होता है ना parameter update जो होता है जो gradient descent में formula होता है वो significantly large होगा जिसकी वज़े से zero वाली गलतियों के लिए भी आप सही direction में move करोगे ये थोड़ा technical बाते होगे अगर आपने gradient descent पढ़ा होगा तो आप शायद समझ पा रहे होगे otherwise आपको थोड़ा जाके gradient descent पढ़ना होगा मैं आपको nutshell में main चीज समझा देता हूँ main चीज यही है कि आप algorithm को किसी तरीके से ये बता रहे हो कि ये zero वाला भी important है भले ही तुमको data में नहीं दिखाई दे रहा है लेकिन ये important है इसको जादा weightage दो तो जब भी तुम zero पे गलतियां करोगे उसको seriously लेना और अपने learning process को इस तरीके से tweak करना कि zero पे जो गलतियां है वो minimize हो और बहुत सारे classification algorithms आपको ये class weight वाला feature देते हैं in fact अगर आप psychic learn पे जाओ तो मैं आपको दिखाता हूँ वहाँ पे भी आपको दिखाई देगा अगर आप decision tree में जाओ तो वहाँ पे भी दिखना चाहिए फिलाल मुझे दिखने रहा है काफी सारे parameters है ये रा class weight ठीक है same with boosting algorithms as well कुछ एक algorithms ऐसे हैं जहाँ पे आपको ये parameter दिखाई नहीं देता है जैसे कि canon अगर हम code की बात करें तो class weight को implement करना बहुत ही असान चीज़ है आपके सारे algorithms आपको directly parameter प्रोवाइट करते हैं जैसे यहाँ पर देखो हमने क्या किया data को split किया logistic regression लगा रहे है और यहाँ पे class weights बोलकर के एक हमारे पास parameter है हमने यहाँ पे बोल दिया कि 0 को ज़्यादा weightage देना है 5 times 1 को 1 times और normal जैसे हम data को train करते है model को train करते है वैसे हमने model को train कर दिया सब कुछ same है and you can see this is the result अब interesting चीज़ क्या है कि अगर आप यहाँ पे 5 times के बदले 25 times weightage देना चाहते हो तो यह देखो इससे result के आएगा you can see जो आपका decision boundary है वो थोड़ा और shift हो गया और वो और ज़्यादा value कर रहा है आपके minority वाले data points के उपर and that is why उनको सही से classify करने का उसके उपर बहुत pressure आ चुक है अगर मैं इसी को 50 कर दूँ तो यह pressure और बढ़ जाएगा you can see और आगे की तरफ यह decision boundary move कर रही है तो class weights is also a very interesting technique and the best part is very easy to implement almost सारे scikit learn interfaces में आपको यह built-in मिल जाता है और आप इसको अपने हिसाब से vary करके देख सकते हो कि आपको best results कहां पे मिल रहे हैं तो यह हो गया पहला technique जो आप लगाते हो cost sensitive learning में जो दूसरा technique है वो kind of similar ही है दूसरे technique में आप क्या गरते हो you use a custom loss function अभी तक आपने machine learning में जो भी loss functions के साथ काम किया होगा वो हो गए वही famous वाले mean squared error log loss etc but what if मैं अपनी requirement के हिसाब से अपने loss function में थोड़ा बदलाव कर दूँ तो there are certain machine learning algorithms जो मुझे ये feature देते हैं especially जो मेरे boosting वाले algorithms हैं जैसे कि gradient boosting हुआ xt boost हुआ light gbm हुआ यहाँ पे मेरे पास ये object मतलब feature होता है कि मैं अपना custom objective या custom loss function pass कर सकता हूँ अब माल लो हमारे पास एक ऐसा सिनारियो है जहाँ पे हमारा false negative जो error होता है वो ज़्यादा critical है in comparison to false positive let's say तो हम एक ऐसा custom log loss function define कर सकते हैं जहाँ पे हम false negative को ज़्यादा value करेंगे in comparison to false positive और फिर सिंस हमने अपने cost function में ही modification कर दिये तो automatically results भी उस तरीके से balance हो जाएंगे इसका मैं आपको एक example दिखाता हूँ अगर आप यहाँ पे देखो तो this is the code for custom loss function maybe अपको ज़्यादा समझ में नहीं आएगा बट आपको बस main चीजों पे focus करना है it's the same dataset जो हम use करते आ रहे है यहाँ पर हमने custom loss define किया है हम XGBoost use करेंगे and you can see हमने false positive का penalty बढ़ा रखा है 3.5 और false negative का penalty घटा रखा है क्योंकि हमारे पास इसी तरह का problem है जहाँ पे false positive ज़ादा critical है माल लो ऐसा spam filtering हम लोग बना रहे है तो वहाँ पे false positive ज़ादा critical होता है तो हमारा वैसा यह application है अब आप क्या करोगे आप जो gradient और hessians का calculation करोगे जो आप XGBoost में करते हो जिसके बिन आपका काम नहीं चलता वहाँ पर आप इन enhanced values के साथ सारा का सारा calculation करोगे तो आपका gradients और hessians का जो calculation है अगर आप इसी में आप changes करने लग जो माल लो आप इसको 3.5 के बदले 10 कर दो तो you would be able to see some changes यह देखो आपका blue वाला region बढ़ रहा है right because आपने और ज़्यादा weightage assign कर दिया अपने false positive को तो यह भी एक technique है थोड़ा सा ज़्यादा technical है इसको use करना because custom loss functions बनाना थोड़ा भारी काम होता है ज़्यादा आसान तरीका है अगर आप class weights use कर लो right तो जो भी है यह भी एक तरीका होता है to handle imbalanced data ठीक है तो हमने 5 तरीके देखे under sampling, over sampling, over sampling का एक और technique देखा smooth, ensemble method and cost sensitive learning अब अगर आप interested हो यह जानने के लिए कि वो कौन सी और सारी techniques है जो हमने नहीं पढ़ी तो मैं आपको उसका एक list दे देता हो ताकि आप खुद अगर पढ़ना चाओ तो पढ़ पाओ imbalance learn जो library है इन लोगों का जो documentation है वो बहुत बढ़िया है अगर आप API reference में जाओगे तो यहाँ पर आपको हर technique के लिए कई तरह के options मिलेंगे जैसे under sampling में हमने सिर्फ पढ़ा था random under sampler बट यहाँ पर आप देख सकते हो और बहुत सारी techniques और भी होती है similarly for over sampling methods हमने क्या क्या पढ़ा था हमने पढ़ा था random over sampler और smote बट यहाँ पर you can see smote के और बहुत सारे variants होते है फिर आप over sampling और under sampling का combination भी लगा सकते हो उसके भी options है ensemble method के भी options है हमने पढ़ा था balanced random forest classifier bagging classifier भी होता है boosting classifier भी होता है तो यह सारे options है I would recommend एक बड़ा आप इस library का API reference जाकर के check करो काफी knowledge भी लेगा ठीक है so with that I guess this video is over मुझे मेरा goal था इस video के साथ कि आपको एक one shot overview देना है imbalance data का I really hope मैं दे पाया अगर आपको video पसंद आया प्लीज आप इसको like करना और अगर आपने channel को subscribe नहीं किया है please do subscribe मिलते हैं next video में bye